हाय व्यूअर्स, आज मैं स्टार्ट करने वाला हूँ TRIGONOMETRY का एक सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो कि है TRIGONOMETRIC IDENTITIES। और ज़्यादातर स्टूडेंट्स को इसी पार्ट में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न होता है और बहुत ज़्यादा डर लगता है IDENTITIES को सॉल्व करने में और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम भी फेस करते हैं। लेकिन एक्चुअल में TRIGONOMETRIC IDENTITIES एक बहुत ही ईजी पार्ट है, अगर आप इसको समझ जाओ इसको कैसे हम लोग सॉल्व करते हैं, इसका तरीका क्या होता है, ठीक है। तो आज मैं स्टार्ट करता हूँ TRIGONOMETRIC IDENTITIES, ठीक है। और इससे पहले ये मैंने TRIGONOMETRY के और सारे वीडियोस बनाए हैं, अगर आप देखना चाहो तो देख सकते हो, लिंक मैंने उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं TRIGONOMETRIC IDENTITIES। तो बेसिकली TRIGONOMETRIC IDENTITIES है क्या वो हम लोग समझते हैं पहले, ठीक है। उसके बाद मैं सारे क्वेश्चंस को मैं एक एक करके डिस्कस करूंगा, ठीक है। तो एक्चुअल में कोई भी एक इक्वेशन, तो इक्वेशन का मतलब तो आप जानते हो कि कोई भी एक ऐसा एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन जिसमें इक्वल टू का साइन हो, ठीक है ना। तो कोई भी एक ऐसा एक्सप्रेशन जो कि एक इक्वेशन है, तो उस इक्वेशन में अगर ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज हैं, मतलब जो भी हम लोग ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज जानते हैं, sine cos tan cosec sec cot, तो कोई भी अगर एक इक्वेशन में अगर ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज हैं, चाहे वो डायरेक्ट हो, स्क्वायर के फॉर्म में हो, मल्टीपल के फॉर्म में हो, डिवीजन के फॉर्म में हो, कैसे भी हो, अगर उस इक्वेशन में अगर ये ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस हैं, ठीक है, तो वो जो इक्वेशंस है वो इक्वेशन हमेशा ट्रू होना चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल, एक एग्जांपल लेके समझाता हूँ तो ये बहुत ज़्यादा अच्छे से क्लियर होगा, ठीक है। जैसे मैं अगर लिखता हूँ, अगर मैं लिखता हूँ साइन, लिखता हूँ यहाँ पे sine theta minus cos theta is equal to लिखता हूँ जीरो, तो sine theta minus cos theta equal to minus zero लिखा, तो ये एक तरह का इक्वेशन है क्योंकि ये इक्वल टू का साइन है और यहाँ पे एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, तो ये मेरे लिए हुआ एल एच एस साइड और ये हुआ मेरे लिए आर एच एस साइड, ठीक है। तो इस इक्वेशन, ये जो है, ये इक्वेशन जो है ये आइडेंटिटी तभी हो सकता है, ये जो इक्वेशन मैंने लिख के रखा है ये आइडेंटिटी तभी हो सकता है जब ये रिलेशन हमेशा ट्रू होगा कि अगर थीटा के जगह पे आप कोई भी एंगल पुट करो तो हमेशा ये बिल्कुल ट्रू होना चाहिए। तो एक बार हम चेक कर लेते हैं। <clears throat> अगर थीटा के जगह पे अगर हम लोग 60 डिग्री पुट करते हैं, 60 डिग्री, ठीक है ना, तो यहाँ पे लिखते हैं हम लोग sine 60 degree minus cos 60 degree equal to zero. तो साइन 60 का वैल्यू कितना होता है, root three by two, root three by two. Cos sixty का वैल्यू कितना, one by two equal to zero. तो ये कितना आता है, टू, ये आ जाएगा root three minus one equal to zero. तो क्या root three minus one by two क्या वो जीरो के इक्वल है? नहीं। तो इसका मतलब ये जो पार्ट है, ये जो है ये IDENTITIES नहीं है। तो कोई भी जो एक ट्रिग्नोमेट्रिक जो इक्वेशन है वो आइडेंटिटी तभी हो सकता है जब यहाँ पे थीटा के जगह पे आप कोई भी एंगल पुट करो तो एल एच एस और आर एच एस बिल्कुल सेटिस्फाई होने चाहिए, ठीक है। तो देखो, an equation involving the trigonometric ratios and which is true for all values of angle, मतलब थीटा के जगह पे आप कोई भी एंगल, थीटा के जगह पे आप कोई भी वैल्यू, वैल्यू का रखो, कोई भी एंगल रखो, तो वो हमेशा हर केस में ट्रू होना चाहिए, ठीक है। तो जो कुछ हम लोग बेसिक TRIGONOMETRIC IDENTITIES जानते हैं वो मैं लिखता हूँ। देखो ये हम लोगों ने पढ़ा था कि sine square theta plus cos square theta value one होता है, ठीक है। Cosec square theta minus cot square theta value one होता है।
Sec square theta minus tan square theta equal to one होता है और tan इक्वल्स टू क्या होता है, साइन बाई कॉस, और कॉट क्या हो जाएगा, कॉस बाई साइन। तो ये कुछ जो यहाँ पे आप देखो ये इक्वल टू का साइन है, तो क्या ये IDENTITIES है कि नहीं है, हम लोग ये चेक भी कर सकते हैं, है ना। तो चलो एक क्वेश्चन को मैं किसी एक IDENTITIES को लेकर चेक करते हैं कि वो एक्चुअल में आइडेंटिटी है कि नहीं है। तो चलो इसको सॉल्व करते हैं। तो sine square theta plus cos square theta जो वन है, तो हम लोग ये चेक करते हैं क्या ये जो है ये ट्रू है कि नहीं है, और अगर ये ट्रू है तो आइडेंटिटी होगा, और अगर ट्रू नहीं है तो आइडेंटिटी नहीं होगा, ठीक है ना। तो देखो सबसे पहले मैं थीटा इक्वल टू क्या लेता हूँ, thirty degree, theta equal to thirty degree, ठीक है। तो मैं यहाँ पे sine square theta plus cos square theta है, तो एल एच एस में मैं क्या कर रहा हूँ कि देखो ये साइन स्क्वायर थीटा है तो इसको मैं लिख सकता हूँ साइन थीटा का होल स्क्वायर, ये तो हम लोग पहले भी डिस्कस कर चुके थे कि हमेशा रिलेशन का कंप्लीट स्क्वायर होता है। वैसे कॉस स्क्वायर थीटा है तो कॉस थीटा का मैं क्या लिख सकता हूँ, होल स्क्वायर। अब यहाँ पे थीटा की जगह पे क्या पुट करना है, थर्टी डिग्री, तो साइन थर्टी का whole square plus cos thirty का होल स्क्वायर। साइन थर्टी का वैल्यू कितना होता है, one by two plus cos thirty का वैल्यू कितना होता है, रूट थ्री बाई टू, तो वन बाई टू का स्क्वायर करेंगे तो one by four, root three by two का स्क्वायर करेंगे तो three by four, LCM लेंगे तो कितना आ जाएगा four, one plus three, four by four, और ये कैंसिल होगा कितना आ जाएगा वन। तो देखो इसमें एल एच एस साइड जो था हमने सॉल्व किया थर्टी डिग्री को लेकर के, तो ये कितना वैल्यू आया वन, और आर एच एस में कितना आया वन, तो L H S R H S match कर रहा है ना, तो ये बिल्कुल IDENTITIES है, ठीक है। एक बार और चेक कर लेते हैं, हो सकता है कि कभी कभी किसी एक पर्टिकुलर एंगल में सेटिस्फाई कर जाए लेकिन बाकी में नहीं करे, है ना। चलो एक और मैं भी चेक कर लेता हूँ, फोर्टी फाइव में चेक करता हूँ। तो वैसे ही मैं इसको sine theta, sine square theta और कॉस स्क्वायर थीटा को मैं क्या लिखता हूँ, साइन थीटा का स्क्वायर प्लस कॉस थीटा का स्क्वायर। यहाँ पे थीटा के जगह पे क्या बोल रहे हैं फोर्टी फाइव, तो क्या लिखेंगे साइन फोर्टी फाइव का स्क्वायर प्लस कॉस फोर्टी फाइव का स्क्वायर। तो साइन फोर्टी फाइव का वैल्यू होता है वन बाई रूट टू का होल स्क्वायर, और कॉस फोर्टी फाइव का वैल्यू कितना होता है वन बाई रूट टू का होल स्क्वायर। तो इसका अगर स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा वन बाई, सॉरी ये आ जाएगा तो कितना आ जाएगा वन बाई रूट टू का स्क्वायर करेंगे तो वन बाई टू, और वन बाई रूट टू का स्क्वायर करेंगे तो वन बाई टू, और वन बाई टू और वन बाई टू अगर हाफ हाफ को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, बिल्कुल वन आएगा, बिल्कुल वन आएगा, है ना। तो इसका मतलब एल एच एस और आर एच एस बिल्कुल मैच कर रहा है। तो यहाँ पे देखो इसको अगर हम थर्टी डिग्री पे भी सॉल्व किए थे तो L H S R H S बिल्कुल इक्वल आ रहे थे, फोर्टी फाइव डिग्री में भी सॉल्व किए तो बिल्कुल इक्वल आए, अगर आप सिक्सटी डिग्री में भी देखोगे तो बिल्कुल सेम आएंगे। तो ये इसका मतलब ये sine square theta plus cos square theta IDENTITIES है। तो कोई भी एक ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन जो है, कोई भी एक ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन है वो IDENTITIES कब हो सकता है, जब उसमें आप थीटा का वैल्यू आप कुछ भी रखो, थर्टी डिग्री रखो, फोर्टी फाइव रखो, सिक्सटी रखो, जो भी आप जिसका वैल्यू जानते हो, तो एल एच एस और आर एच एस बिल्कुल इक्वल होने चाहिए। अगर एल एच एस और आर एच एस बिल्कुल इक्वल है इसका मतलब कि वो IDENTITIES है, है ना। तो कोई भी अगर आपको एक क्वेश्चन दे दे, बोला कि ये TRIGONOMETRIC IDENTITIES है, इसको आप सॉल्व करो, तो अगर आप उसको सॉल्व कर रहे हो, बहुत देर से अगर सॉल्व कर रहे हो और सॉल्व नहीं हो पा रहा है, तो आप एक बार उसको चेक कर लो कि वो आइडेंटिटी है कि नहीं, मतलब वो क्वेश्चन सही है कि नहीं। तो आप कैसे चेक करोगे, थीटा के जगह पे आप कोई भी अपने मन, अपने मर्जी से कोई भी एक वैल्यू पुट करो, थर्टी डिग्री, सिक्सटी डिग्री कुछ भी पुट करो L H S R H S side दोनों साइड में, और चेक करो कि एल एच एस और आर एच एस का वैल्यू बिल्कुल उस एंगल में दोनों साइड इक्वल आ रहा है कि नहीं। अगर सेम आ रहा है इसका मतलब वो ट्रू है, और नहीं आ रहा है मतलब वो बिल्कुल आइडेंटिटी नहीं है, ठीक है। <clears throat> Now method of solving identities. तो अगर मुझे पता है कि अगर कोई भी अगर इक्वेशन अगर आइडेंटिटी है तो उसको हम लोग सॉल्व कैसे करेंगे वो देखते हैं। तो बेसिकली एक इक्वेशन में तीन चीज़ें होती है, एक एल एच एस, एक आर एच एस, दो चीज़ें तो आप समझ रहे हो और बीच में इक्वल टू है, ठीक है। तो पहला मेथड क्या होता है, पूरा एल एच एस को आप सॉल्व करो, आर एच एस के इक्वल लाओ, पहला मेथड ये है। दूसरा मेथड क्या होता है, पूरा आर एच एस को सॉल्व करो, एल एच एस के इक्वल लाओ। और थर्ड मेथड क्या है कि एल एच एस को भी सॉल्व करो और आर एच एस को भी सॉल्व करो और दिखाओ कि दोनों एल एच एस और आर एच एस का वैल्यू बिल्कुल सेम है कि नहीं है। तो ये बेसिकली तीन मेथड्स हैं और इन्हीं तीन मेथड्स को हम लोग को बहुत अच्छे से समझना है। कोई भी आप एक मेथड को फॉलो करो, आराम से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। एक एक करके फिर से बता देता हूँ क्या है ये। पहला L H S, solve complete L H S and prove equal to R H S. मतलब जो इक्वेशन है उसमें सिर्फ एल एच एस का पार्ट को पूरा आप सॉल्व करते जाओ, करते जाओ, करते जाओ और आप देखोगे कि लास्ट में वो बिल्कुल आर एच एस के इक्वल आ जाएगा। या फिर आप आर एच एस को पूरा सॉल्व करते जाओ, करते जाओ और लास्ट में आप देखोगे कि बिल्कुल एल एच एस के बराबर होगा। या एल एच एस और आर एच एस को दोनों पूरा को कंप्लीटली सॉल्व करो और सॉल्व करते हुए देखोगे एक बार एल एच एस और आर एच एस बिल्कुल सेम आ जाएंगे, तो आप कह सकते हो कि ये क्वेश्चन बिल्कुल वेरीफाइड है, ठीक है। तो चलो कोई एक क्वेश्चन को मैं सारे मेथड सॉल्व करके दिखाता हूँ। तो prove that cosec theta minus cot theta का whole square is equal to one minus cos theta by one plus cos theta, ठीक है ना। तो मुझे ये एल एच एस पार्ट है, आर एच एस पार्ट है। अगर आपसे क्वेश्चन मान लो यही क्वेश्चन आपको दिया गया और आपसे अगर नहीं बन रहा है, तो अगर आप चेक करना चाहते हो ये क्वेश्चन सही है कि नहीं है, तो आप क्या करोगे, थीटा की जगह पे कोई भी आप वैल्यू पुट कर लो, आप दोनों साइड थीटा की जगह पे थर्टी थर्टी पुट कर लो और चेक कर लो कि L H S R H S value सही आता है कि नहीं। अगर L H S R H S अगर सेम आ रहा है, इसका मतलब क्वेश्चन बिल्कुल सही है, आपसे बन नहीं पा रहा है, आपको फिर से ट्राई करना चाहिए, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन बिल्कुल आप चेक करना खुद से, ये ट्रू है कि नहीं है। चलो मैं डायरेक्टली इसको सॉल्व करता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले मैं मेथड वन सॉल्व करता हूँ। इस पार्ट में क्या करूँगा कि पूरा एल एच एस को सॉल्व करूंगा और आर एच एस के इक्वल लाऊंगा, ठीक है। मैं एल एच एस पार्ट ले रहा हूँ, cosec theta minus cot theta का आ रहा है होल स्क्वायर, ठीक है, और इक्वल टू क्या है ये one minus cos theta by one plus cos theta, ठीक है। तो मुझे इसमें मैं एल एच एस को सॉल्व करके आर एच एस लाऊंगा, ठीक है। तो एल एच एस को पूरा सॉल्व करता हूँ, तो एल एच एस लिखता हूँ cosec theta minus cot theta का होल स्क्वायर। तो देखो कोई भी TRIGONOMETRIC IDENTITIES को सॉल्व करने का सबसे बेसिक और सिंपल तरीका क्या होता है ना कि रिलेशन किसी में भी दे, चाहे वो किसी में भी हो, हमेशा उसको आप साइन और कॉस में कन्वर्ट करो। साइन और कॉस में कन्वर्ट करो, एलसीएम लो, कॉमन निकालो, एकदम ईजिली सॉल्व होगा। एकदम इस चीज़ को नोट करके रख लो आप, ठीक है। कोई भी आइडेंटिटी सॉल्व करना है, साइन कॉस में कन्वर्ट करो, एलसीएम लो, कुछ कॉमन निकालो, आराम से कुछ मल्टीप्लाई करो, आराम से बन जाए, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। तो चलो, तो कॉसेक थीटा को मैं क्या लिख सकता हूँ, कॉसेक और सेक, कॉसेक और साइन में तो आप जानते हो इनवर्स का रिलेशन होता है, तो कॉसेक थीटा को मैं वन बाई साइन लिख सकता हूँ, माइनस कॉट को क्या लिख सकता हूँ, कॉस बाई साइन। ये जस्ट मैंने आपको बताया था कि टैन क्या होता है, साइन बाई कॉस, और कॉट क्या होता है, कॉस बाई साइन। ये रिलेशन हम लोग डिस्कस कर चुके हैं पहले, ठीक है।
और यहाँ पे क्या है, स्क्वायर है, ठीक है। अब इन दोनों का एलसीएम लेंगे तो साइन और साइन का एलसीएम क्या होगा, साइन, तो ऊपर में क्या हो जाएगा, वन माइनस कॉस ही सेम आएगा। अब ऊपर में स्क्वायर है तो स्क्वायर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में बिल्कुल मैं अलग अलग कर देता हूँ, तो वन माइनस कॉस थीटा का होल स्क्वायर और बाई साइन थीटा का होल स्क्वायर, तो इसको मैं लिख सकता हूँ वन माइनस कॉस थीटा का होल स्क्वायर और यहाँ पे साइन थीटा का होल स्क्वायर है तो उसको मैं लिख सकता हूँ साइन स्क्वायर थीटा। ये भी आप जानते हो हम लोग कैसे करते हैं, क्योंकि हमेशा जो स्क्वायर या क्यूब मतलब जो भी एक्सपोनेंट होता है हमेशा रिलेशन का होता है, एंगल का नहीं होता है, ये हम लोग बहुत पहले डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। ऊपर मैं फिर वैसे छोड़ रहा हूँ वन माइनस कॉस थीटा का होल स्क्वायर। अब देखो sine square theta is equal to one minus cos square theta, तो साइन स्क्वायर थीटा की जगह पे one minus cos square theta लिख सकते हैं। ये कैसा है वो देखो, आप ये मैंने बताया था ना कि sine square theta plus cos square theta का वैल्यू वन होता है, तो अगर आप साइन स्क्वायर थीटा का वैल्यू निकालोगे तो कॉस स्क्वायर थीटा उधर के माइनस में आ जाएगा, तो इसका मतलब one minus cos square theta की जगह पे क्या साइन स्क्वायर थीटा लिख सकते हैं हम लोग ना, तो बिल्कुल वही किया यहाँ पे, साइन स्क्वायर थीटा की जगह पे one minus cos square theta, ठीक है। अब देखो ये वन का पावर आप कितना भी करो तो बिल्कुल आपको वही रह जाएगा, ठीक है। न्यूमरेटर का पार्ट वैसे छोड़ रहा हूँ, वन माइनस कॉस थीटा का होल स्क्वायर, वन को क्या लिख रहा हूँ वन स्क्वायर, क्योंकि वन का पावर आप कितना भी करो आपको बिल्कुल वही मिलेगा, तो वन माइनस कॉस थीटा का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे आप देखोगे ध्यान से, अगर इस पूरा पार्ट को अगर ए मानता हूँ, इस पूरा पार्ट को बी मानता हूँ, तो A square minus B square formula बहुत अच्छे से जानते हो, A plus B A minus B, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट स्टेप, इसके बाद तो वन माइनस कॉस थीटा का होल स्क्वायर है, तो आपको पता है स्क्वायर है, इसका मतलब मैं इसको दो बार तो लिख सकता हूँ, ये बिल्कुल बहुत लॉ ऑफ एक्सपोनेंट है, सिंपल है। अगर टू का पावर टू है तो इसको मैं टू इंटू टू दो बार तो लिख ही सकता हूँ ना, वही चीज़ मैंने किया है कि वन माइनस कॉस थीटा का होल स्क्वायर है तो दो बार इसको लिख सकता हूँ। और यहाँ पे देखो A square minus B square, तो ए प्लस बी और ए माइनस बी, ठीक है। अब देखो कि दोनों मल्टीपल में है, दोनों मल्टीपल में है, तो ये one minus cos one minus cos से कैंसिल हो गया, तो ऊपर में क्या बचेगा वन माइनस कॉस थीटा और नीचे में वन प्लस कॉस थीटा, तो यही तो आपका आर एच एस है। तो आप देखो मैंने पूरा एल एच एस को सॉल्व किया और किसके इक्वल आया, आर एच एस के इक्वल आया। तो ये एकदम मेथड नंबर वन है कि पूरा कंप्लीट सॉल्व किए जी एल एच एस को और आर एच एस के इक्वल लाई है। तो आपको मैंने सॉल्व करके दिखाया कि पूरा एल एच एस को सॉल्व किया, आर एच एस के इक्वल आया, ठीक है। या आप पूरा आर एच एस को आप सॉल्व करो और बिल्कुल उसको आप एल एच एस के इक्वल आओ, ठीक है। अब इसी क्वेश्चन को, ये जो सेम क्वेश्चन है, यही सेम क्वेश्चन है, अब मैं इस सेम क्वेश्चन को सेकंड मेथड से आपको सॉल्व करके दिखाता हूँ। यही क्वेश्चन था आपके लिए। देखो cosec theta minus cot theta का whole square is equal to one minus cos theta by one plus cos theta, ठीक है। तो इस पार्ट में अब मैं क्या करूंगा, पूरा पूरा आरएचएस को सॉल्व करके एलएचएस के इक्वल लाता हूँ, ठीक है। तो चलो उसको सॉल्व करते हैं। तो मैं आरएचएस लिखता हूँ one minus cos theta by one plus cos theta. अब मैं क्या कर रहा हूँ कि मुझे उसको स्क्वायर में कन्वर्ट करना है, तो कोई भी नंबर स्क्वायर में कन्वर्ट तभी होगा जब सेम नंबर से मल्टीप्लाई करो तभी होगा। तो मैं ऐसा करता हूँ कि इस टर्म को मैं रेशनलाइज करता हूँ। तो रेशनलाइज कैसे करते हैं ये आप लोग क्लास नाइन से जानते हो। तो अगर वन प्लस कॉस थीटा नीचे है तो मैं क्या करता हूँ, वन माइनस कॉस थीटा से इसको मैं ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई करते हैं। ये आप लोग बहुत अच्छे से जानते हो कि हम लोग रेशनलाइज कैसे करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या था, one minus cos theta by one plus cos theta, तो हम लोग रेशनलाइज करते हैं किससे, वन माइनस कॉस थीटा और वन माइनस कॉस थीटा से, है ना, ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया।
तो ऊपर में देखो बिल्कुल सेम टर्म है, तो यहाँ पे वन माइनस कॉस थीटा क्या आ जाएगा, होल स्क्वायर, और यहाँ पे a plus b a minus b, तो क्या हो जाएगा a square minus b square. बहुत अच्छे से आप जानते हो फॉर्मूला, ठीक है। One minus cos square theta, sorry one minus cos theta का होल स्क्वायर, और यहाँ पे one minus cos square theta के जगह पे क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा। ये भी आप जानते हो हम लोग कैसे आया, फिर से लिख देता हूँ। देखो ये हम लोग जानते हैं कि sine square theta plus cos square theta का वैल्यू कितना होता है, वन होता है। तो यहाँ से अगर आप इसको उधर ले आओगे तो इधर क्या बचेगा, साइन स्क्वायर थीटा, और इधर क्या हो जाएगा, one minus cos square theta. तो one minus cos square theta के जगह पे क्या ले सकते हो, साइन स्क्वायर थीटा, वही मैंने किया है, ठीक है। अब इसको देखो, स्टेप को अच्छे से समझो, वन माइनस कॉस थीटा का ऑलरेडी स्क्वायर है और यहाँ पे साइन स्क्वायर थीटा है, तो अगर इसको भी मैं ब्रैकेट के अं-, अंदर लेता हूँ तो स्क्वायर तो बाहर चला जाएगा। तो इस स्टेप को मैं बिल्कुल ऐसे लिख सकता हूँ, वन माइनस कॉस थीटा और whole divide by sine theta, क्योंकि मैं होल का पावर टू कर दे रहा हूँ, क्योंकि आपको पता है अच्छे से कि अगर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का सेम पावर है तो मैं बिल्कुल कॉमन पावर लिख सकता हूँ। जैसे अगर a to the power n है और b to the power n है तो मैं इसको a by b to the power n लिख सकता हूँ। ये बहुत ही सिंपल लॉ ऑफ एक्सपोनेंट है। तो वही मैंने किया, one minus cos theta by sine theta का होल स्क्वायर। अब मैं साइन को बिल्कुल अलग अलग करता हूँ, तो one by sine minus cos by sine बिल्कुल दोनों के साथ अलग अलग कर दिया, और वन बाई साइन क्या होता है, कॉसेक थीटा, और कॉस बाई साइन क्या होता है, कॉट थीटा। तो क्या आ जाएगा, cosec theta minus cot theta का होल स्क्वायर। तो आपने देखा कि मैंने पूरा इस केस में आर एच एस को सॉल्व किया और एल एच एस के इक्वल आया। तो ये दो मेथड तो आप समझ गए। और मेथड नंबर थ्री क्या होता है कि एल एच एस को अलग सॉल्व करो और आर एच एस को अलग सॉल्व करो और दोनों को इक्वेट करो। तो मेथड थ्री हम लोग कब यूज़ करते हैं, जब एल एच एस और आर एच एस के साइड जो टर्म्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा बड़े टर्म्स होते हैं, तो उनको हम लोग एक्सपैंड करके सॉल्व करके बहुत छोटा करते हैं, ठीक है। तो ऐसा कोई क्वेश्चन आएगा तो मैं आपको बताऊंगा कि हम लोग मेथड थ्री कब यूज़ करते हैं। तो आप देखो सेम क्वेश्चन को मैंने दोनों मेथड से बना दिया, आप कोई एक मेथड से आराम से बना सकते हो जो भी आपको ईजी लगे, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या है, tan square theta minus sine square theta is equal to tan theta into sine theta. देखो यहाँ पे tan square theta minus sine square theta, तो tan square minus sine square जो है अब उसको tan square into sine square proof करना है। तो ये दो रिलेशन सब्सट्रैक्शन के फॉर्म में, इसको किस फॉर्म में लाना है, मल्टीप्लिकेशन के फॉर्म में। तो चलो हम लोग सॉल्व करते हैं। तो मैंने क्वेश्चन को लिख लिया फिर से, tan square theta minus sine square theta is equal to tan square theta into sine square theta. तो आप किसी को जो भी आपको ईजी लगे वो आप सॉल्व करो। तो चलो मैं इसको लेके चलता हूँ, ठीक है ना। तो मैं एल एच एस को लेके चलता हूँ, तो tan square theta minus sine square theta लिखता हूँ। तो मैं क्या करता हूँ कि मैंने आपको बताया था किसी भी IDENTITIES को सॉल्व करने का सबसे सिंपल तरीका क्या होता है, उसको आप साइन कॉस में कन्वर्ट करो, एलसीएम लो, कॉमन निकालो, आराम से बन जाए, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। तो देखो टैन जो होता है आपको पता है साइन बाई कॉस लिखते हैं, tan theta equal to sine by cos theta होता है। लेकिन जब टैन स्क्वायर थीटा है तो हम लोग क्या करेंगे, sine square theta by cos square theta लिखेंगे, और यहाँ पे तो ऑलरेडी साइन में है तो उसको आप छोड़ दो, तो minus sine square theta by one.
अब इन दोनों का एलसीएम लेना है तो कॉस स्क्वायर थीटा और वन का एलसीएम कितना हो जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा होगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे क्या करोगे, तो जब कॉस स्क्वायर थीटा है तो कॉस स्क्वायर थीटा के टेबल में कॉस स्क्वायर थीटा कितना, वन बार में, तो सीधे यहाँ पे क्या होगा, साइन स्क्वायर थीटा माइनस, अब यहाँ पे वन के टेबल में कॉस स्क्वायर थीटा कितने बार में, कॉस स्क्वायर थीटा बार में, तो सीधा कॉस स्क्वायर से इसको मल्टीप्लाई करोगे तो sine square theta into cos square theta. Simple, यहाँ पे मैं इसको कुछ नहीं कर रहा हूँ, एलसीएम लेके सॉल्व कर रहा हूँ और कुछ भी नहीं, ठीक है। तो ऊपर में क्या आ जाएगा, sine square theta minus sine square theta into cos square theta by cos square theta, ठीक है। अब इन दोनों टर्म्स में आप देखो कुछ कॉमन दिख रहा है, बिल्कुल कॉमन दिख रहा है, दोनों में क्या दिख रहा है, साइन स्क्वायर थीटा। तो मैं क्या करता हूँ, साइन स्क्वायर थीटा को कॉमन निकालता हूँ, तो यहाँ पे क्या बचेगा, one minus cos square theta by cos square theta. यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है। अब नेक्स्ट स्टेप में देखो, साइन स्क्वायर थीटा को ऐसे छोड़ देता हूँ, one minus cos square theta को फिर से क्या लिख सकता हूँ, one minus cos square theta को साइन स्क्वायर थीटा। तो इसका नेक्स्ट स्टेप क्या हो जाएगा, sine square theta into sine square theta by cos square theta. अब देखो बिल्कुल वही है, sine square theta into sine square theta by cos square theta. तो एक साइन स्क्वायर थीटा बाई एक कॉस स्क्वायर थीटा को, इसको अगर आप एक साथ लोगे क्योंकि तो मल्टीपल में है, तो क्या लिख सकते हो, टैन स्क्वायर थीटा, और ये क्या बच जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा। तो आप देखो बिल्कुल आरएचएस के इक्वल आ गया। देख लो आप यहाँ पे tan square theta into sine square theta. तो मैंने पूरा कंप्लीट एलएचएस को सॉल्व करके <clears throat> मैंने आरएचएस के इक्वल लाया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, prove that one plus one by tan square theta bracket में, दूसरा ब्रैकेट में one plus one by cos square theta is equal to one by sine square theta minus sine का पावर फोर थीटा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में हम लोग क्या करते हैं, एलएचएस सॉल्व करके आरएचएस लाने की कोशिश करते हैं। तो बिल्कुल वही सेम तरीका यूज करेंगे, साइन कॉस में कन्वर्ट करें, कुछ एलसीएम लेंगे, ठीक है। देखो वन को ऐसे छोड़ता हूँ, वन बाई ये one by tan square theta bracket close one plus one by cot square theta, तो आ गया वन। अब टैन स्क्वायर थीटा को हम लोग फिर से क्या लिखते हैं, sine square by cos square, तो डिनोमिनेटर में है तो इसको हमको उल्टा लिखना पड़ेगा, साइन स्क्वायर थीटा और कॉस स्क्वायर थीटा ऊपर चला गया, ठीक है, प्लस वन, और कॉट का क्या वैल्यू होता है, cos square theta by sine square theta, तो कॉस स्क्वायर थीटा और ये वन ऊपर चला गया, वन के साथ मल्टीप्लाई होके तो one into sine square theta, ठीक है। अब यहाँ पे एलसीएम ले रहे हैं, तो यहाँ पे वन नीचे कुछ नहीं तो वन, वन और साइन स्क्वायर थीटा का एलसीएम क्या हुआ, साइन स्क्वायर थीटा, तो यहाँ जाएगा sine square theta plus cos square theta bracket close, और यहाँ पे कॉस स्क्वायर थीटा और वन का एलसीएम क्या हो, कॉस स्क्वायर थीटा, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, cos square theta plus sine square theta. अगर आपका बेसिक अगर एकदम क्लियर है, अगर आपको एलसीएम लेने प्रॉपर अगर अच्छे से आता है तो आपको आइडेंटिटी सॉल्व करने में कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, बस यही बात है, है ना। देखो अब यहाँ पे क्या यूज करेंगे, sine square theta plus cos square theta. आप जानते हो बहुत अच्छे से कि sine square theta plus cos square theta का वैल्यू कितना होता है, वन। तो मैं लिखा वन बाई, यहाँ क्या होगा, one by sine square theta into, फिर यहाँ पे sine square theta plus cos square theta का वैल्यू कितना हो जाएगा, फिर से वन, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा। अब मल्टीप्लाई करो न्यूमरेटर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर, यही तरीका होता है जब कोई भी दो नंबर मल्टीप्लिकेशन के फॉर्म में होते हैं तो न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से और डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करते हैं। <clears throat> तो वन इंटू वन वन और sine square theta into cos square theta, यही हो जाएगा। लेकिन आप देखो जो प्रूफ करना है वो सारा आपको साइन में चाहिए, साइन में। तो यहाँ तो एक साइन में है, लेकिन ये तो कॉस को हटा, कॉस को हमको किसमें चेंज करना पड़ेगा, साइन में। तो कॉस स्क्वायर और साइन स्क्वायर का रिलेशन तो हम लोग बहुत अच्छे से जानते हैं। तो कॉस स्क्वायर की जगह पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, one minus sine square theta, क्योंकि हमको पता है कि sine square theta plus cos square theta का वैल्यू कितना होता है, वन। तो कॉस स्क्वायर थीटा का वैल्यू कितना हो जाएगा, one minus sine square theta, अभी जस्ट मैंने आपको बताया। अब क्या हम सिंपल मल्टीप्लाई करो, sine square theta into one कितना आ जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा, और sine square theta into sine square theta, तो साइन का पावर फोर थीटा, तो one by sine square theta minus sine का पावर फोर थीटा। तो देखो बिल्कुल आरएचएस के इक्वल आ गया, यानी कि ये भी क्वेश्चन बिल्कुल प्रूव्ड हो चुका है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन था। एक और क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। देखो ये काफ़ी एक लंबा क्वेश्चन है, तो इसमें हम यूज़ करेंगे मेथड नंबर थ्री, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि हम लोग मेथड थर्ड हम भी हम लोग यूज़ करते हैं कि एलएचएस को सिंपली हम लोग सॉल्व करते हैं और आरएचएस को भी सिंपली सॉल्व करते हैं, और हम लोग दिखाते हैं कि एलएचएस आरएचएस बिल्कुल इक्वल है। ये कब फॉलो करते हैं, जब क्वेश्चन में एलएचएस और आरएचएस दोनों में काफ़ी ज़्यादा टर्म होते हैं। तो, तो आप देखो कि इसमें एलएचएस और आरएचएस में काफ़ी ज़्यादा टर्म है, one by cos theta minus cot theta bracket में minus one by sine theta is equal to one by sine theta minus one by cosec theta plus cot theta. तो L H S R H S में काफ़ी बड़े टर्म है, तो इसमें हम लोग मेथड थर्ड यूज़ करेंगे, ठीक है, कि एल एच एस को पूरा सॉल्व करेंगे और आर एच एस को पूरा सॉल्व करेंगे और दिखाएंगे कि दोनों बिल्कुल इक्वल है, ठीक है। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। <clears throat> सबसे पहले हम लोग एल एच एस पार्ट लेते हैं। तो एल एच एस पार्ट में क्या होगा, one by cosec theta minus cot theta minus one by sine theta, ठीक है। तो इसको हम लोग सिंप्लीफाई करते हैं और देखते हैं क्या आता है। तो बिल्कुल वही प्रोसेस को फॉलो करना है, साइन कॉस में कन्वर्ट करो, एलसीएम लो, कॉमन निकालो, आराम से बनेगा। वन को छोड़ रहा हूँ, कॉसेक थीटा को वन बाई साइन थीटा, ये माइनस कॉट को क्या लिख सकते हैं, कॉस बाई साइन, जस्ट मैंने अभी बताया था आपको, माइनस ये तो ऑलरेडी साइन में, छोड़ दो इसको। यहाँ पे एलसीएम लोगे, ये ऊपर का पार्ट वन है, उसके बाद देखो इन दोनों का एलसीएम कितना हो जाएगा, साइन। तो जब साइन ही एलसीएम है तो वन माइनस कॉस और नीचे साइन, ब्रैकेट क्लोज, और यहाँ पे वन माइनस साइन, तो ये साइन तो ऊपर चला जाएगा, ये आप बहुत, बहुत अच्छे से जानते हो, ठीक है। तो sine by one minus cos minus one by sine. अब इन दोनों का एलसीएम लेना है, तो जब वन माइनस कॉस और साइन का एलसीएम लेना है और आप नहीं जानते हो कि एलसीएम कैसे लेते हैं, तो सिंपल इन दोनों को मल्टीप्लाई तो कर दो, मल्टीप्लाई करोगे तो वही तो एलसीएम होगा। अगर वन बाई थ्री है, ठीक है, और प्लस अगर वन बाई सेवन है, अगर थ्री या सेवन का एलसीएम लेना है, अगर मुझे नहीं पता है तो सीधा इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, यही तो एलसीएम होता है, यही तरीका है, ठीक है। तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करता हूँ तो यही एलसीएम है। तो ये तो ऑलरेडी यहाँ पे है, तो साइन से मल्टीप्लाई करेंगे ऊपर, तो साइन इंटू साइन क्या हो जाएगा, sine square theta minus sine जब यहाँ पे है तो इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो वन इंटू इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो वन माइनस कॉस थीटा होगा, ठीक है। अब साइन स्क्वायर थीटा की जगह पे क्या लिख सकते हैं, one minus cos square theta, बहुत अच्छे से आप जानते हो, अभी हम लोग तुरंत डिस्कस किए हैं सारी चीज़ें। और यहाँ पे वन माइनस कॉस थीटा, नीचे में क्या है साइन थीटा और ब्रैकेट में वन माइनस कॉस थीटा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे इसको हम लोग A square minus B square के फॉर्म में लिखेंगे तो A plus B A minus B, ये माइनस और यहाँ पे वन माइनस कॉस और डिनोमिनेटर बिल्कुल वैसे ही छोड़ रहा हूँ, ठीक है। अब देखोगे इन दोनों में से यहाँ से लेके यहाँ तक एक टर्म हो गए और ये इन दोनों में कुछ कॉमन है, one minus cos theta common है, ठीक है। तो वन माइनस कॉस थीटा को कॉमन निकाल लिया, यहाँ पे क्या बचेगा one plus वन सॉरी यहाँ पे one minus cos theta common निकला है तो यहाँ पे क्या बचेगा? वन प्लस कॉस थीटा और यहाँ पे माइनस वन और डिनोमिनेटर में क्या है? साइन थीटा और into one minus cos theta. तो ये पार्ट तो इससे कैंसिल हो गया और ये प्लस वन से ये माइनस वन कैंसिल हुआ, क्या बचेगा? कॉस बाई साइन और कॉस बाई साइन क्या होता है? कॉट थीटा। तो मैंने पूरा एल को सिंप्लीफाई किया, जो इतना बड़ा टर्म था सिंप्लीफाई करके मैंने उसको किसके बराबर निकाला? कॉट थीटा के बराबर में, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ कि मैं आर को सिंप्लीफाई करता हूँ। तो आप देख लो कि आर बिल्कुल क्या था, देखो यहाँ पे one by sine theta minus one by cosec theta plus cot theta, है ना। तो मैं आरएचएस को सिंप्लीफाई करता हूँ बिल्कुल सेम तरीके से जैसे मैंने एलएचएस को सॉल्व किया था। तो वन बाई साइन छोड़ देता हूँ, ये माइनस का साइन, ये वन और कॉसेक थीटा को one by sine theta plus cot को cos theta by sine theta, ठीक है। इन दोनों का एलसीएम लेंगे तो क्या हो जाएगा? साइन थीटा और साइन फिर ऊपर चला जाएगा और यहाँ पे क्या होगा? One plus cos theta, just मैंने ये पीछे आपको बताया था। फिर इन दोनों का एलसीएम लेना है तो sine into one plus cos, और जब साइन है तो यानी कि वन प्लस कॉस से मल्टीप्लाई होगा वन से, तो वन प्लस कॉस, ठीक है। और इधर किससे मल्टीप्लाई होगा? साइन से मल्टीप्लाई होगा, तो साइन इंटू साइन क्या हो जाएगा? साइन स्क्वायर थीटा। इसको one plus cos theta minus sine square theta क्या लिख सकते हैं? One minus cos square theta. अब देखो नीचे का पार्ट वैसे छोड़ता हूँ, ये वन प्लस कॉस थीटा, ये माइनस, फिर इसको A square minus B square, A plus B A minus B, तो वन प्लस कॉस और वन माइनस कॉस, ठीक है। इन दोनों टर्म से मैं देखता हूँ कि वन प्लस कॉस कॉमन है तो यहाँ पे क्या बच जाएगा? वन, यहाँ पे माइनस और यहाँ पे क्या बचेगा? One minus cos theta bracket में, ठीक है, और नीचे sine theta by one plus cos theta. तो आप देखो कि one plus cos theta one plus cos theta से कैंसिल हो जाएगा और ऊपर का ब्रैकेट ओपन करता हूँ वन, जब माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस वन और minus minus plus cos theta, तो ये plus one minus one cancel हो जाएगा, क्या बचेगा? कॉस बाई साइन, और कॉस बाई साइन क्या होता है? कॉट। तो आप देखो कि एल एच एस और आर एच एस को दोनों को मैंने सिंप्लीफाई किया तो दोनों किसको इक्वल आता है? कॉट के बराबर आता है। तो इसका मतलब L H S R H S बिल्कुल इक्वल है, इसका मतलब ये जो क्वेश्चन जो है वो बिल्कुल ट्रू है और ये मैंने वेरीफाई कर दिया, ठीक है। तो आज हम लोगों ने डिस्कस किया आज हम लोगों ने डिस्कस किया TRIGONOMETRIC IDENTITIES क्या है और कुछ बेसिक क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा इससे रिलेटेड और भी क्वेश्चन, आइडेंटिटी से रिलेटेड और भी क्वेश्चन। तो ये क्वेश्चन, ये कंसेप्ट आपको अगर समझ में आ गया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.